और अब कोट के दर्वाजे पर विपक्षी दल भी पहुँच गए हैं बड़ी खबर इस वक्त आपको ये बता देश से जुड़ी हुई कि पाकिस्तानी सुप्रीम कोट में सुनवाई शुरू होने वाली है इंतजार वहाँ पर जजजस का हो रहा है सुनवाई कोट नमबर एक में होगी और जस्टिस का इंतजार हो रहा है देखना होगा कि आज कोट में क्या होता है आखिर पाकिस्तानी सुप्रीम कोट में आपसे थोड़ी देर बाद ये सुनवाई शुरू हो जाएगी जैसे ही जजजस वहाँ पर पहुंचेंगे तो बड़ी बेंच इस मामले को देखेगी इस पूरे मामले पर आखिर कोट का रुख क्या होता है ये बहुत महतपूर होगा अवश्वास प्रस्ताब रद होने के खिलाफ विपक्ष ने एक अरजी दाखिल की है कोट में और उसी अरजी पर आज कोट को सुनवाई करनी है और मुम्किन है कि आज ही फैसला भी आ जाए आशिश आपको क्या लग रहा कि कोट में क्या होगा देगे चिस तरह से सुप्रीम कोट के चीफ जस्टिस ने खुच सुओ मोटो कॉगिनस लिया है ये बात और है कि opposition के petition को भी वो सुनने के लिए राजी हुए है पाँ जज़ेस की bench battery है तो मुझे लगता है जिसका जिकर पहले भी मैं कर रहा था कि कहीं न कहीं प्रामर फिसाई उनको इसमें ये element दिखता है कि इसकी scrutiny की जा सकती है और इसी वज़े से chief justice इसको सुनने जा रहे है और मुझे लगता है कि क्योंकि constitutionally भी अगर आप इसको observe करें तो एक deputy speaker इस तरह का फैसला ले no confidence motion जिसको पहले vote के लिए admit किया जाता और खुद ये सरकार सबसे एहम बात खुद इस सरकार के attorney general जिसने स्तीफा दिया है उन्होंने पहले ही Supreme Court को इस बात की जानकारी दी थी कि ये voting through होगा यानि कि voting कराई जाएगी तो यानि कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि जो apex court है उसे भी ये लग रहा है कि उन्हें अंधेरे में रखा गया उन्हें चीट किया गया और इसी वज़े से खुच Chief Justice ने अपनी तरफ से इसको सुओ मोटो लिया है ये बात और है कि कुछ petitions opposition के entertain किये जाएंगे इसमें मुझे ऐसा लगता है कि इस गुणजाईश से मिंकार नहीं कर सकते कि कहीं ऐसा नहों कि जो deputy speaker करने फैसला पढ़ा है स्पीकर को और no confidence के वोट को दर किनार किया है उसको दोबारा से बाहल कर दिया जाए और no confidence वोट को दोबारा से कराने की नौबत भी आए श्रीन प्रणे क्योंकि यहां पर देखे विपक्ष खुद को ठगा हुआ सा महसूस कर रहा है और इसलिए आज कोट के दरवाजे पर है भले कोट ने स्वतर संग्यान भी लिया हूँ लेकिन अरजियां भी दाखल की गई है विपक्ष की तरफ से लेकिन क्या ऐसे मामलों में क्योंकि हम उस दो अप्रेल की उस आदेश का जिक्रियां पर जरूर करेंगे जिसमें ये कहा गया था कोट की तरफ से कि ये सदन की कारवायए है संसद की कारवायए हम उसमें दخल नहीं दे सकते हैं तो फिर आज क्या उम्मीद की जा देखे शरीअ दो आस्पेक्ट हैं इसके, पहला आस्पेक्ट यह है कि सदन की जो normal कारेवाई होती है, कौन सा question लगा, नहीं लगा, procedure होती है, चेर का decision जो है, वो माना जाता है, सामाने प्रक्रिया में, लेकिन क्या संसद, अगर constitution के जो basic प्रावधान है, basic tenet of the constitution है, अगर उसके against कोई चीज हुई है, जिसमें पूरी तरह से constitution वाइलेट हुआ है, तो ऐसे में कोर्ट की जम्मेदारी होती है, और इसलिए शायद वज़ा है कि petitions के साथ साथ, PMLN की तरफ से petitions दाखिल हुई है, पीपीपी की तरफ से petitions दाखिल हुई है, कोर्ट ने सुवबोंट कोगनिजिस भी लि ABP News आपको रखे आगे